Krishna, Radhe Radhe, सभी ठाकुर भक्तों को मेरा प्रणाम, आप सभी का स्वागत है। आज हम कुछ बनाने नहीं जा रहे दोस्तों, ये तो मैंने कुछ शॉपिंग मतलब कि शॉपिंग क्या बोल सकते हैं, कपड़ा वपड़ा कुछ लेके आया था, तो उसका जो है मैं video बताने जा रहा हूँ। मेरे प्लानिंग तो मैंने करके गया था कि मैं लेसेस भी लेके आऊँगा, बट लेसेस जो है वो मुझे ज़्यादा मेरे मनपसंद जो है नहीं मिले, क्योंकि जो है वो लोग जो होलसेलर दुकान में अच्छी थी बट वो बंडल्स में थी दोस्तों, तो बंडल में जो है मैं ज़्यादा परचेस नहीं करता हूँ क्योंकि मुझे ज़्यादा लगती नहीं है, एक दो मीटर लगती है तो मैं वो यूज़ करने के बाद में वो तो बंडल वैसे ही पड़ा रहता है। तो इस वजह से जो है आ, मैं मीटर के हिसाब से लाता हूँ। मेरा कोई बिजनेस नहीं है दोस्तों। आज ये जो भी video मैं बता रहा हूँ वो जस्ट इंफॉर्मेशन video है, तो आप जस्ट मुझे प्राइसेस के बारे में मतलब ज़्यादा ना पूछे कि आप ये सेल करते हो क्या, उसके बारे में मुझे ना पूछे दो, तो, दोस्तों। तो यहाँ पे मैं कुछ सामान लेके आया था, तो आपको मैंने सोचा कि video बनाऊँ। तो सबसे पहले कपड़ों से स्टार्ट करते हैं दोस्तों। मैंने कुछ प्लेन कपड़े लाए थे, एकदम सिल्क में है कपड़े, मतलब ये कपड़े मैंने ऐसे ही परचेस किए, मुझे अच्छे लगे, कलर्स वगैरह में अच्छे थे ये, और ये, आ, कपड़ा भी सिल्क में है, अच्छा है। जब सिलाई करते हो आप तब इससे सिलाई भी जो है अच्छी होती है। ज़्यादा महंगा मुझे ये कपड़ा नहीं मिला है, लगभग तीस या पैंतीस रुपये मीटर के हिसाब से कुछ ये मुझे कपड़ा मिला है। तो ये ऑरेंज कलर एक मैं लाया हूँ, येलो कलर, ब्लू, ब्लू नहीं वायलेट कलर है ये, ये रेड कलर, और ये, ये एक लाइट ग्रीन कलर, और एक मैं कलर लाया था, एक मिनट देखता हूँ, एक कलर में लाया था स्काई ब्लू कलर। तो इस तरीके से मैंने छह कलर इसमें से जो है उठा लिए, जो भी मुझे पसंद आया। दोस्तों जब भी आप मार्केट में जाते हो तब आपको कुछ चीज़ें जो है ध्यान रखनी होती है। सबसे पहली बात जो है, ये अभी कोरोना का चल रहा है, तो सबसे पहले आप एक बार मार्केट में जाए तो पूरा घूम के जो है सामान लाना चाहिए आपको, क्योंकि जो है अभी जन्माष्टमी नज़दीक में ही है, तो आप अभी से अगर कुछ सामान लेके आएंगे तो आपको जो है कुछ आइडियाज़ वगैरह आपके दिमाग में भी आए तो आप उसका बना सकते हैं। क्योंकि जो है अभी आप अगर जब मार्केट में निकलते हो तो आपको ऐसा होता है कि आप एक आधा आइडिया मन में लेके चलते हो तो एक आधा सामान मिलता है, एक आधा सामान नहीं मिलता है। मेरे साथ तो कितनी ही बार ऐसा हुआ है कि दिमाग में कोई आइडिया मैं लेके गया और उस प्लानिंग के हिसाब से मुझे कुछ मिला ही नहीं। वो बात अलग है, पर अभी ये क्या बोल सकते हैं कि आजकल कोरोना की वजह से दुकानदारों के भी बहुत सारे नखरे चल रहे हैं। नखरे क्या बोल सकते हैं, वो भी बेचारे क्या कर सकते हैं, माल ही नहीं है उनके पास में। तो इस हिसाब से चार पांच आइडिया दिमाग में लेके जाइए और वहाँ पे जाने के बाद और एक प्रॉपर लिस्ट बनाइए दोस्तों। आप चाहे मोबाइल में बनाओ, पे, मतलब पेज पे बनाओ, कैसे भी बनाओ, एक प्रॉपर लिस्ट बना के जाओ, मतलब कि जिससे क्या होगा आपको जो सामान लेने में है जो आसानी जाएगी। तो यहाँ पे मैं कुछ प्लेन कपड़े जो मैंने दिखाए, अभी मैं कुछ नेट में लेके आया था दोस्तों। ये एक baby pink, sorry pink पिंक बोला सॉरी दोस्तों, <laughs> लाइट ग्रीन कलर है ये। और ये जो है वो violet colour, blue blue violet में ही कुछ तो है। उसके बाद में एक गोल्डन लाया था, एक पिंक लाया था। उसके बाद में मेरे पास में और एक नेट में दो में लेके आया हूँ, एक स्मूथ कलर में मुझे ये पसंद आया। ये इसको हम बोल सकते हैं कौन सा कलर, आ, मुझे इसका नाम नहीं पता, सॉरी दोस्तों। उसके बाद एक्वा कलर, एक्वा कलर में है ये। और उसके बाद में जो है वाइट कलर। तो इस तरीके से नेट के कपड़े भी जो है मैं कुछ लेके आया हूँ। मुझे ये तीस रुपये मीटर के हिसाब से जो है वो कपड़े मिले हैं। तो एक एक मीटर जो है मैं सब कपड़े लेके आया हूँ। तो इसको भी मैं रख देता हूँ साइड में। अभी देखते हैं मेन कपड़े जो मैं एम्ब्रॉयडरी वाले लेके आया हूँ दोस्तों। एम्ब्रॉयडरी में जो कपड़े मैं लेके आया हूँ वो कुछ इस तरीके से है। यहाँ पे आप देख सकते हैं गोल्डन कलर का कपड़ा है, उसके ऊपर डार्क गोल्डन जो है वर्क है। इसके साथ में ये चमचम का भी वर्क है और ये बहुत ही सुंदर है कपड़ा, एकदम बारीक डिज़ाइन है दोस्तों, मुझे देखते ही पसंद आ गया था। और जो है इसके ऊपर जो काम है बहुत ही सुंदर है। ये कपड़े मुझे टुकड़े में मिले दोस्तों, टुकड़े में मैं कपड़े परचेस नहीं करता हूँ, बट जो सेलर थे उन्होंने मुझे कहा कि आप भगवान के लिए ही ले रहे हो तो ये ऐसा कपड़ा ख़राब वराब नहीं है, ये तो बस जो हमारे पास पीस बच जाते हैं लास्ट में वो है। भले ही कपड़ा सुंदर था दोस्तों, हमारे यहाँ पे ज़्यादा शॉप नहीं है, एक दो शॉप है होलसेल मार्केट में भी, तो जो है कपड़ा जो भी मिल जाता है वो लेना पड़ता है, ज़्यादा नखरे <laughs> करना जो है नहीं जमता, तो इस वजह से जो है ये लेके आया। इसके लिए कोई आइडिया दिमाग में तो नहीं था, बट पसंद आ गया तो इस वजह से ये लिया। ये मुझे डेढ़ सौ रुपये मीटर का मिला दोस्तों, मेरे ख्याल से काफ़ी सस्ता मिला, क्योंकि मार्केट में सेम कपड़ा जो है वो ढाई सौ या फिर दो सौ ढाई सौ रुपये मीटर के हिसाब से एम्ब्रॉयडरी वाले कपड़े मिलते हैं, तो मुझे डेढ़ सौ रुपये मीटर के हिसाब से मिले ये। उसके बाद में मैं बताऊंगा आपको, ये मैंने लिया मस्टर्ड कलर में, और ये है पिंक कलर की एम्ब्रॉयडरी के साथ में एकदम सुंदर इसके ऊपर काम है दोस्तों, एकदम नाजुक है, मतलब कि आंखों को जो पसंद में आ गया वही कपड़ा है। मतलब कि आप जब भी मार्केट में जाते हो दोस्तों, तब आपको आपकी आंखों को जो भी कपड़ा पसंद आ जाता है तो वो आप लेना चाहिए, क्योंकि जो है मतलब जो अपने आंखों को पसंद आ जाए वो गोपाल जी के ऊपर भी अच्छा लगता है, मतलब कि फ्रेश कलर। इसमें बहुत सारे डल कलर भी थे, वो मैंने नहीं लिए, फ्रेश फ्रेश जो है वो चूज़ किए थे। जो भी मैंने कपड़े देखे उसमें बहुत सारे थे दोस्तों वैरायटी, बट जो भी आपको जो फ्रेश कलर अच्छे लगते हैं वही आपको लेने चाहिए, क्योंकि वही कपड़े जो है गोपाल जी के ऊपर अच्छे लगते हैं। तो यहाँ पे और एक कपड़ा मैं लेके आया था, बहुत ही सुंदर, मेरा मुझे इतना पसंद आया दोस्तों ये कपड़ा, क्योंकि आ, ये कपड़ा है ही इतना सुंदर। आप देख सकते हैं यहाँ पे वाइट कलर का कपड़ा है, वाइट कलर का कपड़ा गोपाल जी के ऊपर इतना सुंदर लगता है। और ये तो मतलब आप देख सकते हैं हेवी में मिला मुझे कपड़ा, आ, बारीक काम है दोस्तों, भले ही ज़्यादा मतलब हेवी कपड़ा है बट इसका ऊपर काम जो है थोड़ा बारीक काम किया हुआ है। तो ये कपड़ा मुझे बहुत पसंद आया था तो मैं ये जो है ये ले लिया। ये भी मुझे ये पूरे जो कपड़े हैं डेढ़ सौ रुपये मीटर के हिसाब से मिले। उसके बाद में दोस्तों काफ़ी सस्ते मिले, काफ़ी लक था मेरा कल जो मुझे ऐसे कपड़े मिले। तो इसके बाद में ये कपड़ा, ये भी मुझे बहुत पसंद आया। ये तो सबसे पहले मैंने यही चूज़ किया था और बहुत सुंदर कपड़ा है, आप देख सकते हैं। पूरा जो है जरी का काम है दोस्तों इसके ऊपर और उसके साथ में जो है ये पिंक कलर की बूटियाँ बनी है, स्काई ब्लू कलर है, तो एकदम एक कॉन्ट्रास्ट जो बोल सकते हैं वो आप बोल सकते हैं इसके साथ। इन कपड़ों के साथ में आप लेसेस इस्तेमाल ना करो और ऐसे ही पोशाक बना दो तो भी इसका लुक जो है बेकार नहीं लगेगा, एकदम अच्छा और एकदम रॉयल जो है लुक लगेगा। ये कपड़ा बहुत ही रॉयल है दोस्तों, तो इस वजह से ऐसे कुछ मैंने चार पाँच पीसेस लिए थे। उसके बाद में मैंने एक और कपड़ा लाया है दोस्तों गोटे में, आप देख सकते हैं यहाँ पे गोटे वाला वर्क वाला। इसमें जो है और बहुत सारे कलर्स थे दोस्तों, ये एकदम डल कलर थे, जैसे कि आप बोल सकते हैं मैले रंग जो बोलते हैं ना उस टाइप में, मैले रंग अच्छे नहीं लगते दोस्तों उतने। तो फ्रेश में मुझे एक ही मिला रेड में, बाकी मैंने उनको येलो वगैरह और बाकी कपड़ों के बारे में पूछा तो उन्होंने बोला कि हमारे पास अवेलेबल नहीं है। तो ये गोटा वर्क में है दोस्तों, ये अभी बहुत ट्रेंडिंग चल रहा है कपड़ा, तो मुझे लकीली मिल गया, कभी नहीं तो। तो कल मैं गया था, लक था मेरा, तो अच्छे कपड़े मिल गए। तो ये गोटा वर्क में है, काफ़ी चेक्स बने हुए हैं इसके गोटे के साथ में, और कपड़ा भी जो है काफ़ी अच्छा है, कपड़ा सिलाई में जो है अच्छा आएगा मैं मुझे लगता है। और ये जो है एक मीटर कपड़ा है, मुझे ये सौ रुपये मीटर के हिसाब से मिला है। इसके बाद में दोस्तों मैंने आ, कुछ आ, सिल्क में भी है कपड़े आ, लिए थे। वाइट कलर का ये कपड़ा लिया है, बूटी में है। मुझे वाइट बहुत पसंद आता है दोस्तों, इस वजह से जो भी वाइट दिख जाता है, और गोपाल जी के ऊपर भी येलो एंड वाइट कलर्स जो है बहुत अच्छे लगते हैं। मेरा पर्सनल मानना यह है कि वाइट कलर के आपको ज़्यादा से ज़्यादा <laughs> रखने चाहिए कपड़े। यहाँ पे आप देख सकते हैं गोल्डन बूटी का काम है, बहुत ही सुंदर और बहुत ही नाजुक जो है वो कपड़ा है दोस्तों, ज़्यादा बटबट नहीं है। आप डेली यूज़ के लिए इस तरीके का कपड़ा यूज़ कर सकते हैं। ये मुझे घेरी वाली ड्रेस के लिए आधा मीटर कपड़ा सफिशिएंट हो जाता है, आधा मीटर कपड़ा जो है ये हो जाता है। तो इस तरीके से मैंने एक ब्लू भी लाया था, ये आधा मीटर लाया था, ये एक मीटर लिया क्योंकि जो है मेरे दिमाग में कुछ आइडिया चल रहा था इस कपड़े को लेके, तो इस वजह से मैंने जो है इसको एक मीटर का परचेस किया था। बट अभी मेरे पास वो हेवी में भी वाइट हो गया, ये भी वाइट हो गया, कुछ कपड़े मेरे रिपीट हो गए दोस्तों, अभी क्या कर सकते हैं। तो इस वजह से जो है वो इस तरीके से आप जब भी घेरे वाली ड्रेस बनाने जाओ, आपके दिमाग में आइडिया हो तो आधा मीटर ड्रेस में दो ड्रेसेस बन जाती, fabric में दो ड्रेसेस बन जाती है, या फिर आधा मीटर में एक पगड़ी और एक ड्रेस भी बन जाती है। तो इस हिसाब से जो है आपको ये लाना है कपड़ा।
तो ये इस तरीके से है। इसके बाद में कुछ अस्तर लेके आया था दोस्तों मैं, ये दो मीटर जो है अस्तर का कपड़ा भी लेके आया था वाइट कलर में, कुछ ट्राई कर सकते हैं इसके अंदर पीछे साइड में अस्तर लगाने के लिए घेरे वाली, क्योंकि कपड़े सॉफ्ट है कुछ, तो इस वजह से अस्तर का काम भी हमें चाहिए होता, अस्तर भी हमें चाहिए होगा। उसके बाद में कुछ वेलवेट भी मैं लेके आया हूँ दोस्तों, वेलवेट के फैब्रिक में लेके आया हूँ। यहाँ पे मरून कलर है, येलो कलर है, उसके बाद में बाहर अभी निकालता नहीं दोस्तों इसको, ऑरेंज और रेड कलर है, काफ़ी सिंपल कलर मैं लेके आया था। उसके बाद में अभी मैं लेसेस दिखाऊंगा दोस्तों आपको। मतलब मैंने जैसे कहा कि मैं लेसेस लाने ही नहीं वाला था, बट सॉरी लेसेस लाने वाला था बट मुझे मिले नहीं लेसेस, तो इस हिसाब से जो है मैं आ, कुछ लेसेस लेके आया हूँ। तो ये कुछ फ्लावर्स मैं लेके आया था दोस्तों, ये रेड कलर के जो पेपर वाले फ्लावर है वो मैं लेके आया हूँ, इसका पैकेट लेके आया हूँ। 144 फ्लावर्स का जो पैकेट है मुझे 120 रुपये का मिला। आप मुझे बता सकते हैं सस्ता मिला या महंगा मिला कमेंट बॉक्स में, क्योंकि ये आ, हमारे यहाँ पे तो होलसेल से ही लाया हूँ मैं। ये मैं कुछ परांदे लेके आया हूँ वाइट कलर में, तो ये इसका भी एक पैकेट लेकर आया हूँ। ये मुझे 180 का जो है पैकेट मिला। इसके अंदर जो है एक डज़न जो है वो परांदे के गुच्छे हैं। उसके बाद में जो है मैं लेके आया हूँ गोटे वगैरह, ऐसे ही कुछ लेके आया हूँ जो होलसेल मार्केट में जो है बंडल के हिसाब से मिलते हैं। ये गोटे में लेके आया, दस रुपये का एक मिल रहा था, मैं दो लेके आया इसके छोटे साइज़ के। इसमें वाइट कलर का मुझे नहीं मिला तो इस वजह से ऑरेंज ही मुझे लेना पड़ा। इसके बाद में ये पिंक कलर की एक लेस ले ली, ये मिल रही थी मुझे ऐसे ही पसंद आ गई। दो मीटर मैंने ये लाया, दस रुपये मीटर के हिसाब से मुझे ये लेस मिल गई। इसके बाद में कुछ सैटन रिबन के बंडल्स में लेके आया हूँ दोस्तों। सैटन रिबन के बंडल्स आप देख सकते हैं, बीस रुपये का एक बंडल जो है मुझे मिला है। यहाँ पे आप देख सकते हैं चार कलर मैं लेके आया हूँ। ये ये भी मैं साइड में रख देता हूँ। और, और जो है मैं ये गोल्डन कलर की बारीक लेस है वो भी लेके आया हूँ। मैं आपको इसको खोल के दिखाऊंगा। बहुत ही सुंदर, बहुत ही प्यारी, बहुत ही नाजुक जो है लेस है। बंडल मुझे लेना पड़ा, ऑप्शन ही नहीं था दोस्तों, मीटर के हिसाब से होलसेल में मिल ही नहीं रहा था, तो इस वजह से मैंने बंडल के हिसाब से लिया। और जो आ, खुले में थे वो तो एकदम छिचोरे लेसे थे, जो इसमें एक अच्छी ये मिल गई तो ये मैं लेके आया हूँ। इसके बाद में दोस्तों ये मैं एक साउथ इंडियन स्टाइल में कुछ है तो ये भी लेके आया था, गोल्डन कलर में मुझे मिल गए। बहुत ही सुंदर लेस है, इसके ऊपर जो है जरी की लेस है, अच्छा काम है और ज़्यादा महंगा मुझे नहीं मिला। ये बंडल जो है मुझे कुछ तो भी अराउंड सिक्सटी फाइव का कुछ तो बंडल मिला। इसके अंदर लगभग बारह मीटर के आसपास कुछ तो भी लेस है, तो ये भी मुझे मिल गया। और ये वाला जो बंडल है मुझे मिला पचपन रुपये का ये बंडल मिला। उसके बाद में ये बंडल जो है मुझे पैंतालीस या पचपन रुपये का ऐसा ही कुछ मिला, मुझे रेट याद नहीं है दोस्तों। उसके बाद में मैं ये गोल्डन कलर का भी ये जो लेकर आया था दोस्तों, ये मोतियों वाली लेस है, बहुत ही सुंदर लेस है। किसी भी ड्रेस के साथ में आप इसका यूज़ कीजिए, घेरे वाले ड्रेस के साथ में एकदम जो है रॉयल लुक देती है। ये मुझे आ, मेरे ख्याल से क्या रेट है इसके ऊपर, दो सौ बीस रुपये का जो है, दो सौ बीस रुपये का पंद्रह मीटर का मिला मुझे, मतलब कि लगभग चौदह रुपये का कुछ तो भी जो है वो एक मीटर के आसपास मुझे मिल गया। और कुछ जो मेरे ख्याल से इसके अंदर थोड़ा थोड़ा डैमेज भी है, बट इस उनके पास एक ही बंडल था। उसमें जो वैरायटी होती है, कुछ जो होता है वो एकदम हल्का वैरायटी में भी मिल जाता है दोस्तों, तो आपको उस तरीके के नहीं लेने हैं। जब भी आप ले तो एकदम ऐसे पॉलिश बीड्स के लेने चाहिए। आप उनको मांग सकते हैं, दुकानदार लोग तो पहले आपको हल्का ही दिखाएंगे दोस्तों, बट आपको जो है आपको इस तरीके से आपको उनको मांगना है, जो कि ये बहुत ही सुंदर लेस है और किसी भी ड्रेस के साथ यूज़ करो तो रॉयल जो है लुक आता है। इस वजह से मैंने ये बंडल में परचेज़ किया है दोस्तों। आपको मेरी शॉपिंग तो नहीं बोल सकता, थोड़ा सा सामान लाया था, तो ये सामान कैसे लगा आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। आपको video हेल्पफुल लगे तो लाइक कीजिए, और जो है आपके इसके मैंने जो लाया इससे रिलेटेड कोई भी आइडिया आपके दिमाग में हो तो आप मुझे बता भी सकते हैं। Thank you so much दोस्तों, राधे राधे।